Welcome to our channel wizardmind. आज हम लेके आए हैं रिवीजन सीरीज का लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते क्या हैं। आपको समझ में आ ही रहा होगा कि जो फाइनेंस से जुड़ी हुई कोई संस्था है उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन आखिर ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते क्या हैं। तो अगर कोई भी कोई इंसान है, जैसे कि कोई पर्सन है या फिर कोई कंपनी है, उसको अपना बिजनेस करना है, ठीक है, उसे अपना बिजनेस करना है, उसके लिए उसको पैसों की ज़रूरत है। तो कुछ पैसा तो उसके पास खुद ही होता है एंड कुछ पैसे की ज़रूरत ऐसी होती है कि जैसे कि कोई इंसान है, उसको बिजनेस स्टार्ट करना है तो उसके पास सिर्फ मान लिया एक करोड़ रुपए ही हैं और उसको ज़रूरत है कम से कम सात या छः करोड़ की ज़रूरत है, तो बाकी का बचा हुआ पैसा वो कहाँ से लेके आएगा। तो ऐसे पैसे को लाने के लिए उसे कोई ना कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन चाहिए जो उसकी हेल्प करे, या फिर हमारी मतलब इंडिया के अंदर कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर या कोई भी प्रोजेक्ट है उसको डेवलप करना है या बनाना है, तो उसके लिए पैसे कहाँ से आएँगे, उनकी ज़रूरतों को कौन पूरा करता है। तो उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक तरह से जो हमारा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो क्या करते हैं, मतलब उसमें पैसों की और ट्रांजैक्शन और उनके लिए लोन्स भी देते हैं, डिपॉजिट्स भी देते हैं और इन्वेस्टमेंट के लिए, करेंसी एक्सचेंज के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं जहाँ जहाँ हमारे ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की हमें नीड होती है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। तो अ, हमारे इंडिया के अंदर कौन-कौन से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। ये जो हमारा आर्टिकल है जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले अ, हम ये समझेंगे कि आरबीआई का क्या रोल है, आरबीआई वो आरबीआई क्यों सेटअप की गई थी इंडिया में। साथ ही साथ हम समझेंगे कि नाबार्ड कैसे फंक्शन करता है और ये कैसे रूरल एरियाज़ को एंड सेल्फ हेल्प ग्रुप को भी हेल्प करता है, और आरबीआई की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और आरबीआई किस तरह से मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है, एंड उसके साथ में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कैसे वो फंक्शन करते हैं। तो एक तरह से हम देखें यहाँ पे बेसिक चीज़ें हैं, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है उनकी जो रिक्वायरमेंट है, इनके बारे में हम आज इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर। तो अभी हमने डिस्कस किया था कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता क्या है। सभी के दिमाग में आता है कि आखिर होता क्या है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। तो ये देखिए एक तरह से ये बनाया हुआ है, एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को रिप्रेजेंट कर रही है ये बिल्डिंग। तो इसमें क्या होता है, एक तो wide range of financial service, इसमें बहुत सारी मतलब अलग-अलग तरीके की सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। एक या तो इंडिविजुअल कोई हो सकता है, एक अकेला आदमी भी हो सकता है, या फिर एक पूरे बिजनेस के लिए। That mean कोई कंपनी है, उसको अगर पैसा चाहिए तो वो यहाँ से अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकता है। तो सबसे पहले जैसे कि अभी आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या हो सकता है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में कोई इंसान है, जैसे किसी के पास पैसा है, वो डिपॉजिट करा सकता है वहाँ पे, एंड साथ ही साथ सेविंग्स अपनी है वो वहाँ पे जमा कर सकता है, और यहाँ तक कि इन्वेस्टमेंट के लिए भी ये यूज़ हो सकती हैं। और जो उसके पैसे हैं उसको मैनेज कैसे करें, ये सब चीज़ें कहाँ पे होंगी, ये हमारी होंगी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के अंदर। तो सबसे पहला हम हमारे इंडिया का जो सबसे मेन है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, सबसे पहले आता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। आप लोगों को जानते ही हो हमारे इंडिया का जो बैंक सबसे बड़ा बैंक कौन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और इसकी अगर हम बात करें तो जो हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, एक तरह से हमारा सेंट्रल बैंकिंग इंस्टीट्यूशन है। मतलब पूरे जितनी भी हमारे इंडिया में फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ होती हैं उनका जो भी मैनेजमेंट है, रेगुलेशन है, हर चीज़, और यहाँ तक कि जो पैसा हमारी इकोनॉमी के लिए चाहिए वो भी कहाँ से आता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। क्योंकि नोट छापने का काम किसको दिया है सरकार ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को दिया हुआ है। और साथ ही साथ में आप देखेंगे कि जो सरकार होती है वो सिर्फ कॉइन बना सकती है मिंट के थ्रू, लेकिन वो पैसे नहीं छाप सकती। तो सबसे ज़्यादा हमारे इंडिया में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हमारा इंस्टीट्यूशन है वो क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में कुछ बातें हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। तो ये क्या करती है, सबसे पहला ये हमारा कंट्रोल करती है मॉनेटरी पॉलिसी, इंडियन रुपीज़ की जो भी मॉनेटरी पॉलिसी, मतलब किस तरह से पैसे पैसे जो हमारी कंट्री की जो करेंसी है उनके लिए किस तरह से कौन-कौन सी पॉलिसी बनाई जाए, किस तरह से इसका रुपए का यूज़ किया जाए, और इसके कि, किस तरह से मतलब कंपेयर करें, अगर अदर कंट्री हैं तो उनके डॉलर से कंपेयर करें, तो किस तरह से हम इसको मैनेज करें अपने इंडियन रुपीज़ को कि ये मतलब हमारा मार्केट में हमारा जो रुपया है उसकी अच्छे से मैनेजमेंट हो जाए। तो जो हमारा रिजर्व बैंक इंडिया है ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था, इसकी डेट है फर्स्ट अप्रैल 1935, यानी कि जब हमारे ऊपर जो ब्रिटिश रूल कर रहे थे उसी टाइम का ये पीरियड था जब ये 1935 में ये हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया था। और ये कौन सा इसमें कौन सा प्रोविज़न है, ये reserve bank of India act 1934 में मतलब जो एक्ट है उसके थ्रू ये बनाया गया था। तो 34 में ये हमारा 1934 में Reserve Bank of India Act आया एंड then उसके बाद में फ़र्स्ट अप्रैल 1935 को ब्रिटिश राज के मतलब जो टाइम था उसी पीरियड में हमारा Reserve Bank of India existence में आया, ठीक है। तो जो आरबीआई है बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट हमारी जो मतलब स्ट्रेटजी होती हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, उनके लिए बहुत ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो हम देखेंगे रोल क्या क्या है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। देखो सबसे पहले क्या है, ये हमारा मॉनेटरी जो पॉलिसी होती है, ये हमारा मॉनेटरी पॉलिसी होती है उसके बारे में ये करता है, और उसके बाद में एक करेंसी भी इशू करता है, मतलब करेंसी छापता है, नोट वगैरह जो होते हैं रुपये। और एक तरह से बैंकर है किसके लिए, गवर्नमेंट। गवर्नमेंट कहाँ से पैसा लेगी, वो भी यहाँ से लेगी। और बैंकर्स ऑफ बैंक, बैंकों को पैसा कहाँ से मिलेगा, वो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से मिलेगा। एंड उसके बाद में फॉरेन एक्सचेंज मैनेजर, मतलब बाहर से कोई आ रहा है, कोई बिजनेस करना चाहता है हमारे इंडिया में, पैसा लेके आएगा, अपना डॉलर में लेके आएगा, लेकिन वो डॉलर हमारे इंडिया में तो यूज़ हो नहीं सकता, तो वो कहाँ करेगा, वो फॉरेन एक्सचेंज जाएगा, वहाँ पे पैसे लेगा, चेंज करेगा। अब मान लिया हमारे इंडिया का कोई पर्सन है, वो विदेश में जाता है और वहाँ जाके उसको बिजनेस करना है, तो वो इंडिया वाले रुपीज़ तो वहाँ नहीं चलेंगे, तो क्या करेगा, तो आरबीआई क्या है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेज करता है, ठीक है। साथ ही साथ supervision of the financial system, जो फाइनेंशियल सिस्टम चल रहा है हमारे इंडिया का, उसका भी सुपरविजन करता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि मतलब बहुत ऐसी एक्टिविटी हो रही है जिससे हमारे हमारे इंडिया का जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनमें नुकसान हो हमारी इकोनॉमी को, ये सब इसका सुपरविज़न भी करता रहता है। जैसे कि अगर मान लिया कि उसमें कोई कमी दिखाई दे रही है तो वार्निंग दे देगा कि भाई ये काम मत करो, इससे हमारी इकोनॉमी को ये ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस तरह से ये हमारा फंक्शन करता है। तो तो हमने देखा कि हमारा क्या जो Reserve Bank of India monetary policy कर मतलब उसको देखता है। तो ये मॉनेटरी पॉलिसी में क्या क्या आता है, जैसे कि मॉनेटरी पॉलिसी में क्या होता है कि अगर कुछ हमारा जो नेशन है उसमें जो ओवरऑल मनी सप्लाई है और हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को कैसे हमें अचीव करना है, तो ये सब मॉनेटरी पॉलिसी में आता है, ठीक है। साथ ही साथ में मॉनेटरी पॉलिसी जैसे कोई स्ट्रेटजी हमने करी अपनी, जैसे कि इंटरेस्ट बढ़ाया है बैंक में, अगर मान लिया हमारी इकोनॉमी है उसमें मतलब महंगाई इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो क्या करेंगे हम, इंटरेस्ट रेट बढ़ा देंगे बैंकों को, अगर हम जो पैसा देते हैं उस पर इंटरेस्ट बढ़ा देंगे तो वो लोगों को देंगे, तो लोग क्या करेंगे, इंटरेस्ट ज़्यादा होगा तो पैसा कम लेंगे मार्केट से। तो इस तरह से क्या होगा, मतलब एक तरह से मैनेज करेगा ये पूरा मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू। साथ ही साथ में क्या होगा कि बहुत ज़्यादा कोई भी एक्शन लेना है, कोई कोई चीज़ है, किस, किसको एक्सपेंशन करना है, किस चीज़ को, और कौन सी उसको मतलब मतलब बंद कर देना है। तो इस तरह की जो पॉलिसीज़ होती हैं, ये सब कौन करता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो इसमें आप देख ले, देख सकते हैं कि ये जो हमारा है मॉनेटरी पॉलिसी और करेंसी का तो हमने बता ही दिया था कि करेंसी किस तरह से होती है और बैंक, बैंकर्स टू गवर्नमेंट है बैंक, और बैंक हमारा जो है बैंक भी इसी से ही पैसा लेती हैं। तो एक तरह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है हमारे इंडियन इकॉनमी के लिए, ठीक है। और एक आरबीआई जो है हमारा, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, उसके अंडर में ही काम करती है। मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऐसा नहीं है कि ये इसका मालिक कोई और है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही मतलब ये है अंडर में, ठीक है। जब इसका नेशनलाइजेशन हुआ था, देखो 1935 में तो ये आई थी एग्जिस्टेंस में, लेकिन इसका नेशनलाइजेशन हुआ था 1949 में, ठीक है। तो जो सेंट्रल ऑफिस है हमारे आरबीआई का, ये हमारा कहाँ पे इनिशियली कलकत्ता में था, लेकिन अभी कहाँ पे है, ये कहाँ पे आ गया है, बॉम्बे में। तो 1937 में शिफ्ट हो गया था, 1937 में जब शिफ्ट हुआ कहाँ आ गया, बॉम्बे में, ठीक है। और इसके साथ ही साथ हम देखेंगे the general superintendence and direction of the RBI interest within the 21 member of central board directors, ठीक है। और गवर्नर है, एंड इसमें कौन कौन से होते हैं, एक हमारी मतलब जो तो जो हमारा आरबीआई है वो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बनाती है, जिसमें कि टोटल कितने 21 मेंबर्स होते हैं। तो ये ये कोई भी डिसीजन लेते हैं तो इसमें कौन-कौन इन्वॉल्व होता है, देखो सबसे पहले तो आरबीआई का गवर्नर होता है, और साथ ही साथ में हमारे 4 डिप्टी गवर्नर होते हैं, एंड दो फाइनेंस मिनिस्ट्री रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, finance ministries, and 10 government nominate, जो भी सरकार नॉमिनेट करके लोगों को भेजती है। तो इसमें क्या होता है, ये वो लोग होते हैं जो कि हमारी इंडिया की इकॉनमी में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रहे हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ होते हैं 4 लोग और होते हैं, जैसे कि लोकल बोर्ड्स में आ गए हैं, और मुंबई हो गया, कोलकाता हो गया, चेन्नई हो गया और न्यू दिल्ली हो गया। तो जो लोकल बोर्ड हेडक्वार्टर है, मतलब एक तो हमारा जो मेन है वो तो बॉम्बे में है, साथ ही साथ में इसके चार लोकल और भी हेडक्वार्टर्स हैं, जिसमें मुंबई है, कोलकाता है and Chennai and New Delhi है।
तो हमारा जो आरबीआई है उसका बेसिक फंक्शन क्या है, एक तो हमारा रेगुलेट करता है जो बैंक्स के नोट्स हैं उससे रिलेटेड जो भी इशू होते हैं उससे रेगुलेट करता है। साथ ही साथ इसका काम है कि जो रिजर्व है जो कि मॉनेटरी स्टेबिलिटी के लिए हमारे यूज़ होता है। रिजर्व मतलब हो गया जैसे कि मान लिया हमारी इंडिया है, अब उसको बाहर से तेल खरीदना है या कोई इक्विपमेंट बाहर से उसको मतलब इंपोर्ट करना है, तो वो क्या करेगी, उसके लिए वो क्या करेगी, बाहर से डॉलर में उन, उनको ख़रीद के लाएगी। लेकिन पता चला उसके पास डॉलर बचे ही नहीं है, ठीक है, डॉलर्स ख़त्म हो गए इंडिया के पास, तो उसके बाद में वो क्या करेगी, वो परचेज़ नहीं कर पाएगी। तो इसको बैलेंस करने के लिए मतलब जो भी स्टेबिलिटी है उसको बनाने के लिए तो उसके पास कुछ डॉलर्स ऑलरेडी उसके पास होने चाहिए। साथ ही साथ इन इन्फ्लेशन, अगर मान लिया कोई प्रोडक्ट है इंडिया में और वो बहुत ही मतलब उसकी डिमांड ज़्यादा हो गई है और उसकी वजह से बहुत महँगा होता जा रहा है, तो इससे क्या होगा कि लोग लोग जो होंगे उनके पास उनकी सैलरी ज़्यादा हो रही है और उसकी डिमांड ज़्यादा होगी तो महँगाई ज़्यादा होगी। इस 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 कंडीशन में क्या होगा, हमारे जो रुपये रुपये की जो परचेजिंग पावर है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। मतलब हमें मान लीजिए जो चीज़ अभी दस रुपये में ही मिल रही थी, अब उसकी डिमांड ज़्यादा होगी तो वो चीज़ हमें पंद्रह रुपये में मिलेगी। तो क्या होगा, इस तरह से हमारे रुपए की जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी। और बाहर बाहर के साथ में जो भी हम मतलब फॉरेन ट्रेड वगैरह होते हैं उसमें भी हमारे अगर रुपए की वैल्यू कम है तो उस हिसाब से डॉलर तो महँगा हो जाएगा, हमारा रुपए की वैल्यू कम हो जाएगी। तो हम जो बाहर से सामान वगैरह लेके आ रहे हैं तो उसमें भी क्या होगा, उसमें स्टे स्टेबिलिटी लाने के मतलब लाने के लिए क्या करते हैं, हम अप, अपना रिज़र्व भी बना के रखते हैं। साथ ही साथ अगर ऐसी कोई सिचुएशन आती है तो हमने लिमिट्स बना रखी हैं कि इतनी लिमिट्स तक ही इन्फ्लेशन हो सकती है और इससे ज़्यादा नहीं होनी है। और मिनिमम इन्फ्लेशन भी बहुत ज़रूरी है। पता चला कि हम मतलब अपनी चीज़ों को बहुत ज़्यादा सस्ता कर रहे हैं तो वो भी अच्छा नहीं है हमारे इकोनॉमी के लिए। पता चलेगा कि बाहर के लोग आए हमारे यहाँ से सारी चीज़ें उठा उठा के मतलब लेके चले गए और हमारे जो खुद के लोग हैं उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं हो पा रही हैं, ठीक है। तो कम से कम बैलेंस होना चाहिए चीज़ों के लिए। तो उसका ये सारा काम कौन रेगुलेट करता है, ये आरबीआई हमारा सब कुछ बैलेंस करता है। आरबीआई ने क्या करा, अपनी एक कंपनी बनाई है जिसको भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण लिमिटेड है। इसमें क्या होता है, इसमें नोट वगैरह छापे जाते हैं जो कि कर्नाटका एंड बंगाल में है। और ये कब बनाई गई थी, 1995 में, ठीक है।
और सबसे पहले हमारे जो गवर्नर थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, उनका नाम था सर, ये देखिए हम देखिए सर ऑसबॉर्न स्मिथ। एंड अगर हम बात करें इंडियन सिविल सर्विस के जो सबसे कम उम्र के थे, उनका नाम था चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख, ठीक है। ये इतना इम्पोर्टेंट है नहीं, इतना रटना नहीं है, लेकिन अगर आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें तो ये डेटा भी आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। यूपीएससी में इतना फैक्ट वाली चीज़ें नहीं पूछते हैं। अब आते हैं, हमने देख लिया था फंक्शन, तो हम ऑलरेडी देख सकते हैं कि बैंक हमारा क्या करती है, सुपरवाइज करती है, पॉलिसी बनाती है अदर बैंक के लिए, मॉनेटरी अथॉरिटी है और रेगुलेटर है, सुपरविज मतलब जो फाइनेंशियल सिस्टम जो चल रहा है, एंड मैंने मैनेजरियल ऑफ एक्सचेंज कंट्रोल है और करेंसी इशू करती है और मैनेजर ऑफ फॉरेन एक्सचेंज है। ये सब इसके रोल हमें पता ही चल गए। अब हम आते हैं नाबार्ड। नाबार्ड के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, अगर आप रूरल बैकग्राउंड से हैं तो आपको पता होगा कि जो भी हमें अपना मतलब देखना है तो आपने सुना होगा जैसे ग्रामीण एरिया होता है तो वहाँ पे आ, हमें डेवलपमेंट का काम करना है, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना है, बच्चों के लिए स्कूल खुलवाने हैं या फिर घर घर बिजली पहुंचानी है, घर आ, पानी भी पहुंचाना है, ये सब बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनके लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है। डेवलपमेंट करना है तो उसके लिए पैसे की ज़रूरत कहाँ से पूरी होती है। एक तरह से नाबार्ड हमारा डेवलपमेंट बैंक की तरह काम करता है। इसमें क्या होता है कि ये हमारा क्रेडिट देता है और बहुत सारी फैसिलिटीज़ देता है ताकि जो लोग हैं, मतलब जिनको बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं या फिर छोटे-छोटे बिजनेसेस हैं, जैसे कि कॉटेज विलेज इंडस्ट्री, हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह हैं, और ये बहुत सारी छोटी-छोटी एक्टिविटी होती हैं, स्वयं सहायता समूह, ये सब चलते रहते हैं। तो इन सब के लिए पैसा कहाँ से आता है, तो ये हमारा प्रोवाइड करता है नाबार्ड, ठीक है, नाबार्ड, ओके। तो आपने देख लिया होगा नाबार्ड के बारे में, हमने देख ही लिया है इसके। अब हम देखेंगे नाबार्ड और आरबीआई में फिर डिफरेंस क्या हो गया। देखो, अगर हम इंडियन रूरल इकोनॉमी की बात करें तो अपेक्स बॉडी हमारी कौन है, आरबीआई है, लेकिन उसके बाद में कौन आता है, नाबार्ड। और ये जो नाबार्ड है, ये हमारा डेवलपमेंट बैंक है, फोकस करता है प्राइमरीली किस पे, रूरल सेक्टर पे करता है। और साथ ही साथ ये एक तरह से अपेक्स बैंकिंग इंस्टीट्यूशन है जो कि एग्रीकल्चर है और रूरल डेवलपमेंट है, उसके लिए ये हमारा फंड प्रोवाइड करता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ये मुंबई में लोकेटेड है। और ये हमारा कंट्री का जो फाइनेंशियल कैपिटल इसको कहा जाता है, मुंबई जो हमारी है कंट्री की फाइनेंशियल सेक्टर। तो ये हमारा रिस्पॉन्सिबल है स्मॉल इंडस्ट्री के लिए, कॉटेज इंडस्ट्री एंड अदर जो भी है रूरल प्रोजेक्ट चल रहे हैं उन सब के लिए। और ये हमारी कौन सी बॉडी है, स्टेटरी बॉडी है। और हमारी ये कब बनाई गई, 1982। ये चीज़ें हम देख लेते हैं। एक तो हमारा 1982 में ये आई थी एग्जिस्टेंस में और एस्टेब्लिश की गई थी, ठीक है। और इसके बाद में ये कौन सी है, स्टेटरी बॉडी है, ठीक है। स्टेटरी बॉडी क्यों है, क्योंकि ये एक्ट के थ्रू आई थी। कौन सा एक्ट था, national national bank for agriculture and rural development, ठीक है। तो अब इसका फंक्शन क्या है, ठीक है, इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो हमारा ये जो नाबार्ड है, एस एच जी स्वयं वो सेल्फ हेल्प ग्रुप है, स्वयं सहायता समूह जिसे बोलते हैं, जो हमारा प्रोग्राम है जो रूरल एरिया में चलता है, जिसमें आपने देखा होगा औरतें जो गांव की होती हैं वो स्वयं सहायता समूह में जाती हैं और एक ग्रुप बना लेती हैं। और एक ग्रुप जो होता है वो कहते हैं कि हमें ये बिजनेस करना है, जैसे कि भैंस पालन करना, पशु पालन, और ये या अपने कढ़ाई का काम करना है, सिलाई का काम करना है, इसके लिए वो पैसे लेती हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप की हेल्प से। तो इंडिया में जो इनके लिए जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए पैसे कहाँ से आते हैं, वो भी नाबार्ड के थ्रू ही आते हैं। इसके बाद में है आ, जो स्टेट की जो कोऑपरेटिव बैंक होती हैं, और रीजनल रूरल बैंक्स होती हैं एंड माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस होते हैं, कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी होती हैं। और जैसे कि जो फार्मर्स होते हैं, विलेजर्स होते हैं, cottage handicraft and self help group होते हैं, ये सब इनको बहुत ही कम रेट पे, यानी कि एकदम रीजनेबल इंटरेस्ट रेट पे बहुत कम इन्हें ब्याज देना पड़ता है, उस पर इन्हें पैसा मिल जाता है। और ये लोग क्या करते हैं, ये जो भी मतलब रूरल एरिया है उसके डेवलपमेंट के लिए ये लोग काम करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए पैसा कहाँ से आता है, नाबार्ड से। और ये एक तरह से रेगुलेटरी अथॉरिटी है कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए एंड रीजनल रूरल बैंक के लिए। अभी वहाँ पे रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन था, आरबीआई, जो पूरे इंडिया के लिए थे, सेंटर के लिए। लेकिन यहाँ पे कौन है, नाबार्ड। और ये ऑपरेट करती है रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के लिए, ठीक है, जिसको हम आर I D F रिडफ बोलते हैं। तो उसको ऑपरेट करती है रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड। अब rural infrastructure develop development fund क्या होता है, ये हमारा नाइन्टीज़ में बनाया गया था नाबार्ड जो थी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के लिए। तो इसने क्या करा कि जो बैंक हैं बैंक है उनकी जो प्रायोरिटी सेक्टर जो रिक्वायरमेंट है, जैसे कि उसके लिए मनी कहाँ से आएगी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के लिए, तो ये बहुत ही चीप लोन देती हैं, मतलब सस्ती रेट पे स्टेट के लिए, जिसमें स्टेट कॉपरेशन होती हैं। सो ये कंप्लीट क्या करती हैं, क्विकली कम प्रोजेक्ट, इसकी वजह से क्या होता है, आराम से जल्दी से बन जाता है, ठीक है। जैसे उसके साथ में डिपॉजिट इंश्योरेंस भी देती हैं, क्रेडिट गारंटी भी देती हैं, ठीक है। और जैसे मीडियम और minor irrigation water shed management है उसके लिए, एंड सॉइल कंजर्वेशन। उस देखो नाबार्ड का सिर्फ यही काम नहीं कि डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, इसके साथ ही साथ वो पता क्या करती है, जैसे कि इरिगेशन के अलग अलग तरीके कौन कौन से हो सकते हैं, जैसे कि स्प्रिंकल वाला होता है, और ये सरफेस वाला तो हमारे यूपी में बहुत ज़्यादा होता है इरिगेशन सिस्टम। लेकिन और भी बहुत सारे मेथड है, बैम्बू वाला एक मेथड आता है। और इनमें क्या होता है कि अलग अलग एरिया में तो इनको इरिगेशन के अलग अलग सिस्टम बनाने के लिए वाटर शेड मैनेजमेंट, ताकि देखो पानी बहुत कम है हमारे इंडिया में, धीरे धीरे जो वाटर लेवल है, वाटर का जो टॉप लेवल है वो मतलब कम नीचे की तरफ डाउन होता जा रहा है और पानी कम हो रहा है। अब हमारे इंडिया में क्या है, दो तीन तरीके हैं, एक तो नहरों से कैनाल के थ्रू पानी मतलब लोग सिंचाई करते हैं। अब वो पानी इतना ज़्यादा पानी होता है, मतलब यूपी वगैरह में तो आपने देखा होगा पूरा खेतों को लबालब भर देते हैं, एकदम फुल भर देंगे खेतों को, चाहे उतनी ज़रूरत भी ना हो।
और जो पंजाब वगैरह है वहाँ तो बिजली फ्री कर रखी है तो वहाँ के किसानों को टेंशन ही नहीं है। उसकी वजह से क्या हो रहा है, एक तरह से उनकी जो मिट्टी है उसमें नमक मतलब जो सैलिनाइजेशन जिसे बोलते हैं, पूरा मिट्टी नमकीन हो चुकी है और उसकी वजह से क्या होता है, खेती एक तरह से वो हो रही है। उसका मतलब तो उसके लिए क्या करा जाता है कि अलग अलग ऐसे इरिगेशन सिस्टम लाए जाएँ और वाटर सेट जो मैनेजमेंट है उसको अच्छे से किया जाता है कि हर एरिया में पहुँचे। अब जैसे जो छोटे छोटे देश हैं वहाँ की वो सॉरी स्टेट है, वहाँ की मिट्टी तो अच्छी है लेकिन वहाँ के लोगों के पास इरिगेशन सिस्टम ही नहीं है, वो पूरा पूरा बारिश के ऊपर डिपेंडेंट है तो वहाँ पानी नहीं पहुँचता है। ये ग्रीन रिवोल्यूशन के बारे में आपने सुना है, लेकिन ये ग्रीन रिवोल्यूशन सिर्फ हरियाणा, पंजाब वहीं तक तो लिमिटेड रह गई है, अपने इधर साइड के एरिया में इतना कहाँ ये हो पाया है। तो एक तरह से ये सब और सॉइल कंजर्वेशन करना है, जैसे सॉइल मैंने अभी बताया, एग्जांपल दिया पंजाब वाले में, वहाँ तो ऐसे मिट्टी ख़राब हो जाती है। और कहीं कहीं पे ऐसा एरिया है जहाँ पे मतलब बहुत ही बारिश होती है, वेस्ट वेस्ट बंगाल में देख लो, वहाँ पे <clears throat> क्या है मतलब इतनी बाढ़ आती है कि उसकी वजह से क्या होता है कि जो सॉइल इरोजन हो जाता है, तो उसको रोकने और उसके साथ साथ फॉरेस्ट डेवलपमेंट उसके लिए और कोल्ड स्टोरेज बनाना, जैसे कि अब किसान हैं उन्होंने बहुत अच्छे से फसल कर ली अपनी, फ्रूट वगैरह हैं और उनके मतलब सब्जियाँ कुछ ऐसी हैं तो उसके सब्जियाँ ख़राब ना हो उसके लिए एक जिम्मेदारी बनती है ना सरकार की कि वो कोल्ड स्टोरेज रखे जिसमें उनकी सब्जियाँ ख़राब ना हो, सड़े ना। और जैसे कम ए, एक कम एक कम्युनिटी है उनको इरिगेशन बेल्स प्रोवाइड करा दिए मतलब पूरे गांव के लिए। और और D desalination plants in coastal areas. अब जहाँ जहाँ पे जैसे ऐसे प्लांट्स लगाए जाएं कि जो कई मिट्टी, अभी बताया ना पंजाब की मिट्टी नमकीन होती जा रही है, अब पता चला उन्हें पानी इतना भर दिया, वाटर लॉगिंग होगी, अंदर तक नीचे तक पानी गया, फिर पानी ऊपर आया, फिर सूखा, फिर पानी नीचे गया, तो नीचे का जो साल्ट था वो ऊपर लेके आ गया वो पानी, और वो पानी परत बनाते चला गया, मोटी सी परत बन गई और वो इस तरह से क्या हो गया। तो ऐसे प्लांट लगाएं कोस्टल एरियाज़ में जहाँ पे ए, मतलब डिसैलिनेश सैलिनेशन कम हो जाए। और स्कूल बिल्ड करना है, आंगनबाड़ी सेंटर होते हैं गांव में, देखे होंगे आपने। और टॉयलेट ब्लॉक्स हों जिससे कि मतलब कोई ऐसा ना हो कि कोई जा रहा है और कहीं खुले में ही मतलब शुरू हो गया, तो इस तरह की चीज़ें ना हो उसके लिए टॉयलेट ब्लॉक्स बनाए गए हैं स्कूलों में। और स्पेशली गर्ल्स के लिए, देखो जेंट्स को तो कोई दिक्कत नहीं होती है लेकिन गर्ल्स को बहुत प्रॉब्लम होती है इस चीज़ों से, तो उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि टॉयलेट्स ब्लॉक्स बनाए जाएं।
और जो गाँव की रोड्स हैं, ब्रिजेस हैं, छोटे छोटे मतलब नहर बनी है, उनके ऊपर ब्रिजेस हैं, और बड़े बड़े कोई मतलब दो गाँव हैं उनके बीच में बहुत बड़ी कोई नदी जा रही है, तो उनको आपस में कनेक्ट कनेक्टिविटी देने के लिए हमें एक ब्रिज की ज़रूरत होगी। तो इस तरह से क्या है, रूरल का जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी नाबार्ड की, ठीक है। और नाबार्ड के अंदर अभी हमने कौन सी ये पढ़ी थी, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड। या ये एक फंड बना दिया गया है, नाबार्ड का ही एक फंड है ये, जिसमें ये पैसे इकट्ठे करे जाते हैं इसी काम के लिए, ठीक है। उसके बाद में आते हैं deposit insurance and credit guarantee corporation. अब ये क्या होता है, इस, इसके बारे में देख लेते हैं। ये कहाँ पे, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुंबई में। और पार्लियामेंट का एक एक्ट पा, पास किया था। ये कंपनी एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है। ये हमारा जो आरबीआई है कम्प्लीटली ओन्स करती है। अब deposit insurance and credit guarantee corporation, इसका क्या वर्क होता है, देखो जैसे कि हम आ, कोई आ, महँगा कोई प्रोडक्ट लेते हैं, कुछ भी लेते हैं, तो हम क्या करते हैं उसकी इंश्योरेंस करा देते हैं। कई लोग अपने लाइफ का भी मतलब इंश्योरेंस करा देते हैं, क्योंकि उसमें क्या रहता है कि अगर कुछ भी होता है, मतलब मिस हैपनिंग समथिंग कुछ भी हो जाता है, तो उसमें हमें पैसा मिल जाता है वापस, ठीक है, उसकी एक गारंटी होती है। तो अगर कोई इंसान है, उसने बैंक में अपना पैसा जमा करा हुआ है, ठीक है, पूरा भरोसा करके हुआ है कि हाँ बैंक, क्योंकि बैंकों पे लोगों को ज़्यादा भरोसा होता है, बैंक में पैसा जमा कर दिया और किसी रीज़न की वजह से बैंक ने पता चला कि बहुत ज़्यादा लोन दे दिया, तो उसका एनपीए इतना बढ़ गया है कि बैंक बिल्कुल घाटे में चली गई। तो उस केस में क्या होता है कि जो बैंक होती है वो बैंक बैंक मतलब एक तरह से लॉस में आ जाती है और लोगों के पैसे डूबने का खतरा आ जाता है। तो इस तरह की जब प्रॉब्लम आएगी तो उससे निपटने के लिए कोई ऐसा ना, मतलब कोई एक ए, मतलब कोई एक ही संस्था ऐसी होनी चाहिए जो इन चीज़ों को मतलब मैनेज कर पाए उस सिचुएशन में किस तरह से, क्योंकि अब बहुत सारे ए, मतलब एक कोई बैंक है उसमें सब कितने सारे लोगों का पैसा होता है, उनकी पूरी जन्म भर की कमाई होती है, और वो एक एक पल में चली जाए तो कितना मतलब इफ़ेक्ट पड़ेगा इंडिया की इकोनॉमी पे। तो उस उससे बचने के लिए क्या होता है, एक इंश्योरेंस के काम करती है ये हमारी deposit insurance and credit guarantee corporation. तो इसमें क्या होता है, एक तरह से ये पूरी तरह से इसको सब्सिडी कौन देता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है।
और उसके साथ में ये क्या करती है, एक तरह से डिपॉजिट इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है और एक तरह से प्रोटेक्शन कवर की तरह काम करती है। जो भी बैंक में डिपॉजिट्स हैं, उन कोई डिपॉजिट होल्डर है उनके लिए अगर उनके पैसों को दोबारा पे करने के लिए बैंक अगर मना कर दे तो उस कंडीशन में ये हेल्प करती है। तो इसमें कौन-कौन से अकाउंट इंक्लूडेड होते हैं, अगर मतलब क्वेश्चन आता है, जैसे मान लिया प्रीलिम्स में क्वेश्चन आता है तो वो बहुत ही छोटे-छोटे डिफरेंसेस दे देते हैं। मान लिया दे दिया कि अकाउंट कौन-कौन से बैंक मतलब अकाउंट टाइप्स होते हैं जिनमें मतलब ये पैसा हमारा वापस मिल सकता है। तो इसमें सभी अकाउंट होते हैं, जैसे कि सेविंग भी आता है और करंट भी आता है, करंट अकाउंट है और रिकरिंग अकाउंट और फिक्स डिपॉजिट भी होता है। ये तो आपने सब देखा ही होगा इस तरह की जो होते हैं, जैसे कोई है किसी ने पैसे अपने सेविंग्स के लिए जमा कर रहा है, किसी का करंट अकाउंट है मतलब जमा कर रहा है, निकाल रहा है, इस चला, और किसी ने ऐसे पैसे लगा दिए कि ए, कुछ ईयर के बाद में मतलब इंटरेस्ट इतना बढ़ा तो उसका प्रिंसिपल वैल्यू बन गया, फिर वो फिर ऐसे इस तरह से रिकरिंग अकाउंट होता है। फिक्स डिपॉजिट में क्या होता है, हमने फिक्स पीरियड के लिए जमा कर दिया, अब हमें इकट्ठा जो भी ब्याज मिलेगा वो हम तभी एफडी अपनी तुड़वाते हैं जब हमें पैसे की ज़रूरत होती है, ठीक है, या फिर उसका पूरी मैच्योर हो जाती है तो उस, उस टाइम पे करते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है कि एक लिमिटेशंस भी है, जैसे अब कोई है उसने पाँच लाख सॉरी उसने पाँच लाख तक का पैसा अगर किसी ने उस बैंक में जमा कर रखा है पाँच लाख तक का, तो तो उसको पैसे मिल जाते हैं आराम से, ठीक है। और अगर उससे ऊपर उसकी लिमिट है, ठीक है, उससे ज़्यादा हो जाता पाँच लाख से, तो क्या होगा कि उसे सिर्फ पाँच लाख ही मिलेंगे जो उसका प्रिंसिपल है, और और अगर उसका जो इंटरेस्ट बनेगा वो ना कि पूरा पूरा पैसा नहीं मिलेगा उसका, जो पाँच लाख के हिसाब से जो है वही मिलेगा, ठीक है। और और इसमें एक तरह से कैसे प्रोटेक्ट करती है, तो ये जो हमारी डी आई सी जी होती है ये प्रोटेक्ट करती है जो भी जितने भी डिपॉजिटर्स होते हैं, जिनकी मनी होती है, कमर्शियल एंड फॉरेन बैंक्स, जितनी इंडिया के अंदर फॉरेन या फिर कमर्शियल बैंक है इंडिया के अंदर लोकेटेड है और सेंट्रल स्टेट के अंदर है, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं या रीजनल रूरल बैंक्स हैं एंड लोकल बैंक्स हैं, जितनी भी हैं तो ये किसमें आती हैं? डी आई सी जी के अंदर आती हैं, ठीक है। तो जो ये हमारी जो एजेंसी है इसका ऑपरेशन कैसे करता है, ये, ये हमारा 1961 का एक्ट था, deposit insurance credit guarantee corporation general regulation and 1961, ये आरबीआई के अंडर में किया गया था। सबसे पहले था एक था the deposit insurance credit guarantee corporation act है 1961 का and the deposit insurance credit guarantee corporation general regulations, ठीक है। तो आरबीआई ने इनको फ्रेम किया था एंड ये उसका जो सेक्शन 50 है उसका सबसेक्शन 3 है उसमें मेंशन्ड है। इसमें एक्ट हमारा कहता है कि अगर जो कॉपरेट कॉपरेशन का जो एम है वो इंश्योर करेगी डिपॉजिट्स को एंड गारंटी देगी क्रेडिट फैसिलिटी की एंड अदर जो मैटर होंगे उनके लिए, ठीक है। लेकिन अब एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि कौन-कौन सी ऐसी चीज, मतलब, अ, कौन-कौन ऐसा होगा जिसको कवर नहीं करेगा डी आई सी जी सी। तो सबसे पहला होगा हमारा, एक तो हमारा डिपॉजिट्स ऑफ स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट। अब देखो एक इंडिविजुअल होता है तो उसकी मनी तो लिमिटेड ही होगी, इतना तो होगा नहीं कि बहुत ही ज़्यादा पैसा अम-, अंबानी अडानी को छोड़ दो तो उनके पास तो बहुत पैसा, लेकिन इंडिविजुअल होगा तो 5 लाख तक लिमिट होती है, उससे ज़्यादा भी होगी तो 5 लाख तक तो पे कर देता है। लेकिन अभी, अभी कोई स्टेट है कोई सेंट्रल तो इनका अमाउंट तो बहुत ज़्यादा होगा, तो इसको भैया गारंटी नहीं लेती है। और ऊपर से फॉरेन कोई भी, अ, डिपॉजिट है, फॉरेन गवर्नमेंट है, जैसे मान लिया कोई दूसरी कंट्री की पैसे हैं उन, उनको लौटाना है तो उसके लिए भी ये नहीं करेगी। साथ ही साथ जो स्टे-, स्टेट लैंड डेवलपमेंट बैंक्स हैं, जो कि स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स हैं, तो इनके भी पैसे नहीं वापस होंगे। और इंटरबैंक डिपॉजिट्स, इंटरबैंक डिपॉजिट्स मतलब अब एक बैंक ने है दूसरे बैंक में पैसा जमा करा दिया तो उसको भी पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है, इंटरबैंक डिपॉजिट्स नहीं मिलेंगे। एंड इसके साथ में हमने क्या बताया था, इस state land development bank deposit with the state cooperative bank.
ठीक है, उसके साथ ही साथ में और जैसे कि आउटसाइड इंडिया से कोई मतलब फंड आया है जो कि इंडिया के अकाउंट मतलब डिपॉजिट रिसीव हुआ है, और उसके साथ साथ में fund exempted by the cooperation with the previous approval from RBI. तो ये सारी चीज़ें होंगी जो कि इसमें नहीं आती हैं, ठीक है, तो ये देख लेना। अब फाइनेंशियल इंटरमीडिएट मीडिएटरीज क्या होते हैं, फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज। अब इंटरमीडिएट मीडिएटर का काम क्या होता है कि अब सीधी बात है, किसी को पैसा चाहिए तो उसकी इतनी पहुँच है नहीं कि वो किस तरह से पैसा लेगा, तो उसके लिए क्या ज़रूरत होगी कि कोई इंसान होगा जो उनको हेल्प कर सकता है बीच में। तो इस तरह के जो लोग होते हैं फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज। तो इसमें क्या होता है, institution that channel fund from the people to business. अब जैसे लोगों से पैसे लिए, गवर्नमेंट से लिए, या फिर मतलब एक दूसरे से लेके, जैसे कोई आदमी है उसको पैसा लगाना है, वो अपने पैसे जमा करा सकता है, और उसके बाद में कोई बिजनेस कर रहा है उसके पैसे चाहिए तो वो किसी और से बैंक से दिला दिए। तो कुछ कुछ फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज होते हैं जो उसको सपोर्ट करते हैं, ठीक है। अब फाइनेंशियल इंटरमीडिएट से इन्वेस्ट करते हैं diversified portfolio and hence suffers less less risk compare to the an individual investor, ठीक है। And financial intermediaries are supervised and monitored by the regulation like RBI, SEBI and IRDA. अब इनके कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज के। देखो सबसे पहले इनको क्या करा, इन्होंने दो भाग में डिवाइड कर लिया, एक तो पेंशन या पीएफ, ठीक है। कोई इंसान है कहीं जॉब की है तो उसको गवर्नमेंट पेंशन देती है या प्रोविडेंट फंड होता है वहाँ पे पैसा जाता और उसके साथ में इंश्योरेंस वाले हैं ये। उसके साथ में नीचे आते हैं तो हमारा एक तो हमारे बैंक हो गए और ये नॉन बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए, तो इसमें पैसा जाएगा। तो कमर्श बैंक्स को भी दो पार्ट में, कमर्शियल बैंक होती है, कोऑपरेटिव बैंक होती है। तो ये पब्लिक है, प्राइवेट बैंक है, फॉरेन है, आरआरबी है, और इसमें कोऑपरेटिव में urban state central and PACS. और नॉन नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में क्या आ गया, A I F I, P D, N B F C, EXIM, NABARD तो हमने पढ़ ही लिया था, सिडबी एंड एन एच वी। तो ये अलग और भी पार्ट हैं फाइनेंशियल इंटरमीडिएट्स के। तो एक एक करके हम इनको छोटा छोटा समझ लेते हैं।
तो सबसे पहले अभी हम इनको हाईलाइट कर लेते हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में देख लेते हैं। देखो, बैंक्स और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में बस इतना ही फ़र्क होता है कि ये जो होते हैं बैंक है वो सब कुछ करती है, जैसे कि पैसे देना और डिपॉजिट देना, मतलब वहाँ पे पैसे जमा भी कर सकते हैं। लेकिन एन बी एफ आई में ये होता है कि ये डिपॉजिट्स नहीं करते, ठीक है। और साथ ही साथ में ये मतलब खाली किसी को पैसा चाहिए उसको तो लोन वगैरह देते हैं, ये सब इनका काम होता है। तो सबसे पहले हम इसमें देखते हैं ये जो आ रहा ए I F I, इसका मतलब होता है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, मतलब पूरे इंडिया के जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं वो। तो इसमें एक तो हमारा एग्जिम, नाबार्ड, सिडबी, एन एच बी, ये ये चार इंस्टीट्यूशन है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक एक करके हम इनके बारे में देखते हैं। तो हमने देखा था कि ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बारे में, यानी कि ये हमने जो इस स्लाइड में हमने देखा था कि एन बी एफ आई, तो इसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं एक एक करके। ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ठीक है। तो ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में हम पढ़ेंगे तो एक तरह से ये ग्रुप होता है, रेगुलेटरी बॉडीज़ होती हैं जो कि हमारी इकोनॉमी को रेगुलेट करने में हेल्प करती हैं। इनका पर्पस क्या होता है, जैसा कि हमने अभी लास्ट टाइम में और भी पढ़े थे तो नाबार्ड वगैरह जो पढ़ा था ये हमने देख लिया था। तो इन स्पेशल बॉडीज़ का पर्पस क्या होता है कि जो भी मतलब ज़रूरतें हैं स्पेसिफिक सेगमेंट इकोनॉमी के उनकी, तो उनके लिए क्या करती हैं ये कंप्लीट करती हैं, सबकी ज़रूरतों को पूरा करती हैं, ठीक है। और साथ ही साथ रेगुलेट भी करती हैं। तो इसमें list of A I F I's हैं, तो हमने देख ही लिया था इस वाली स्लाइड में, बैकवर्ड में, ये देखो यहाँ पे देख लिया था कौन थी, EXIM, NABARD, SIDBI and N H B. इसके साथ साथ में एक हमें और जोड़ना है, ये हमारी 2021 में एक नई ऐड हुई है, एन ए वी और फिड, इसको एफ आई डी, ठीक है, नफिड। तो ये हमारे हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे एग्जिम बैंक। एग्जिम बैंक अब एग्जिम बैंक क्या होता है, तो ये हमारी कब, सबसे पहले देंगे ए, ये हमारी कब एस्टेब्लिश्ड हुई थी, ये एस्टेब्लिश्ड हुई थी 1982। और इसका एक्ट कौन था, सिंपल है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट। जो ये एग्जिम वर्ड है ये भी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट से मिलके बना है, ठीक है, इसलिए इसको एग्जिम बैंक करते हैं। तो export and import bank of India. अब सुन के ही समझ में आ रहा है क्यों बनाई गई है, 1981, ठीक है। तो सुन के पता चल रहा है कि एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बनी है। मान लिया कि, अ, कोई हमारा इंडिया, इंडिया का कोई पर्सन है या कोई कंपनी है, वो उसे बाहर अगर कोई चीज़ या फिर किसान है, फार्मर है, उनको कुछ भी अपना बिजनेस करना है एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ या फिर कोई भी अदर कोई कंपनी है उसको अपना जैसे मोबाइल है, जियो की कंपनी है, उस, उसको अपना, अ, विदेश में कहीं करना है, इम्पोर्ट करना, सॉरी एक्सपोर्ट करना है अपने सामान को, या फिर बाहर वाले को इंडिया में आना है, तो उसकी ज़रूरतों को कौन पूरा करता है, एग्जिम बैंक हमारी इसीलिए एस्टेब्लिश की गई थी, उसी के लिए, फाइनेंशियल के लिए। तो ये हमारा प्रीमियर एक्सपोर्ट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है इंडिया का, और इसकी जो प्रीवियसली जो ब्रांच थी वो आई डी वी आई थी, ठीक है। लेटर ये इंडिपेंडेंट बॉडी अब बन चुकी है। पहले ये एक तरह से ब्रांच की तरह काम करती थी, किसकी, आई डी वी आई की ब्रांच की तरह काम करती थी पहले। अब ये क्या हो गई, अब ये मतलब इंडिपेंडेंट बॉडी बन गई है। इसको ऑन कौन करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती है। और इसका जो पर्पज़ है, एक तो फाइनेंसिंग करना है एंड फैसिलिटेटिंग करना है and promoting the foreign trade in India. मतलब अगर हम हमारी इकोनॉमी को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करना है तो उसके लिए क्या चाहिए कि मतलब हम हमारा ट्रेड जो फॉरेन ट्रेड है वो अच्छे से अच्छे हो, ताकि डॉलर्स हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा आ जाएगा, फॉरेन रिजर्व हो जाएगा, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो उसके लिए एग्जिम बैंक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, ठीक है, याद रखेंगे मुंबई, इतना ही याद रखिए, बाकी सब देख लेते हैं। सेकंड जो है हमारा, उसके बाद में है नाबार्ड। नाबार्ड तो हमने पढ़ ही लिया था कि ये हमारा 12 जुलाई 1982 में आया था एग्रीकल्चर क्रेडिट फंक्शन के लिए, आर, आरबीआई ने जो किया था उसका, एंड रिफाइनेंस फंक्शन एग्रीकल्चर और डेवलपमेंट कॉरपोरेशन इसका, तो ये हमारी सेटअप की थी। और इस, ये, इसके बारे में तो हमने देख ही लिया, नाबार्ड को छोड़ देते हैं। अब सिडबी के बारे में देखते हैं। सिडबी, सिडबी तो इसका फुल फॉर्म है स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बैंक। सुन के ही समझ में आ जाता है यार इसका नाम, सुन के पता चल रहा है ना कि स्मॉल इंडस्ट्री के जो बिजनेस वगैरह होंगे उनके लिए ही पैसा देगा, तो सीधी बात है। तो सेकेंड अप्रैल को, second April nineteen ninety, nineteen ninety under act of parliament ये हमारे एग्जिस्टेंस में आई थी, एस्टेब्लिश्ड हुई थी। और इस, ये हमारे एक तरह से प्रिंसिपल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। फाइनेंस किसको कर देता है? एमएसएमईज के लिए। और सिडबी का जो हेडक्वार्टर वो कहाँ है? लखनऊ में है, ठीक है। अब आते हैं N H B, N H B तो नेशनल हाउसिंग बैंक है ये हमारी, इसकी फुल फॉर्म है नेशनल हाउसिंग बैंक। तो सीधी बात है हाउसिंग के प्रोजेक्ट के लिए जो भी पैसा चाहिए होगा उसके लिए, और रेगुलेशन वगैरह चाहिए उसके लिए ज़रूरत होगी तो उसके लिए है। तो ये एक तरह से कैसे वर्क करती है? डेवलपमेंट करती है हाउसिंग लोन सेक्टर जो हमारी इकोनॉमी में है उसके लिए। और ये हमारी कब आई थी? 1988। तो ये हमारे अपेक्स लेवल का इंस्टीट्यूशन है हाउसिंग के लिए। अगर हाउसिंग में कोई अपेक्स है तो यही होगा नेशनल हाउसिंग बैंक। और, और ये हमारी कब सेटअप की गई थी? Nine July, nine July 1988। तो इनिशियली जो हमारी रिजर्व बैंक और बैंक ऑफ इंडिया थी, इसका जो कंट्रीब्यूशन था, जो पूरा कैपिटल जितना पैसा था वो कौन देता था? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करती थी। लेकिन इसके बाद में अमेंडमेंट हो गया, किसके थ्रू हुआ था? एन एच बी एक्ट का 1987 2019 में। इसके बाद में क्या हुआ था कि जो श-, जो शेयर्स थे and stand transfer Reserve Bank of India से कहाँ हो गए? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे ट्रांसफ़र हो गए। तो अब क्या होता है, अब हमारा जो पूरा का पूरा पैसा कौन बेयर करता है? एन, एन एच बी का ये करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। अब हमारा एक नया बॉडी है, ये आया हुआ है NaBFID, sorry N A V N, NaBFID नाम ही है नवफिड, यानी कि ये एक डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग, ठीक है। ये हमारा एक तरह से स्पेशल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, लॉन्ग टर्म के जो फाइनेंस होते हैं, जो कि ये हमारा नबफिड कब अनाउंस किया गया था? जो बजट हमारा आया था 2021 का, उसमें इसको अनाउंस किया गया था कि एक इंस्टीट्यूशन बनाया जाएगा नफिड से, और इसको एस्टेब्लिश कर दिया under the National Bank Financial Infrastructure and Development Act 2021। और नफिड जो regulated and supervised as an all India financial institution by the Reserve Bank under section 45L and 45N of the Reserve Bank of India Act 1934। और जो नफिड है is the newest A, A I F I after Exim Bank and NABARD, N H B and SIDBI. तो एक तरह से ये बिल्कुल करंट का टॉपिक है, ये बहुत इसके बारे में और अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि इस तरह का प्रीलिम से हो सकता है कि एक क्वेश्चन इसमें मिल जाए, ठीक है। तो अभी हमारा यहीं से हमारा जो लेक्चर था हमारा कंप्लीट हो चुका है। So thank you so much, this is end of our video. और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए बहुत शुक्रिया, आप लोगों का दिल से धन्यवाद करती हूँ, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे से सपोर्ट कर रहे हैं हमारे चैनल को। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है, हमें अपनी टेन के की जो फैमिली है उसको कंप्लीट करना है। तो अगर आप जितने लोग जुड़े हुए हैं हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। अगर एक पर्सन भी एक और सब्सक्राइबर को ऐड करेगा ना तो एग्जैक्टली फाइव के तो एक दिन में भी हो सकते हैं। बट आप, मुझे पता है सभी लोग इस चीज़ को नहीं समझेंगे, कुछ लोग होते हैं जो अंडरस्टैंड करेंगे, तो उनमें से जो भी हो ज़्यादा से ज़्यादा जितने सब्सक्राइबर आप बढ़वा सकते हो, please help me. And thank you so much for watching our video and our channel.